कहिए कैसे हैं आप? Immaturity in relationship. देखिए वैसे रिश्ते खराब होने की वजह तो बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन एक वजह ऐसी है जो कि बहुत सॉलिड है, जो कि बहुत मेन है, जो कि अक्सर मतलब बनी जाती है वजह, लगता ही है कि हाँ यही रीज़न होगा, और वो वजह है इमेच्योरिटी, ना समझी, नादानी, बचपना। कपल्स क्या सोचते हैं कि हमारी शादी हो गई, हम बड़े हो गए, यानी अब हम समझदार हो गए। पर समझदारी इसमें नहीं होती कि हम बड़े हो गए या बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। समझदारी छोटी छोटी बातों को समझने में होती है, वही समझने में चूक कर जाते हैं। और इससे क्या होता है, जो रिश्ता होता है ना, उसमें दरार पड़नी शुरू हो जाती है। देखिए जब दीवार में दरार पड़ती है ना, जब दीवार में दरार पड़ती है तो दीवार ढह जाती है, लेकिन जब रिश्तों में दरार पड़ती है ना तो दीवारें खड़ी हो जाती हैं। ये दीवारें खड़ी ना हो, हम मैच्योरिटी से काम लें, समझदारी से काम लें। इसके लिए ज़रूरी है कुछ ऐसी बातें, कुछ बहुत छोटी छोटी सी बातें जिन पर हम ध्यान दें। और वो बातें क्या हैं, यही बातें आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। जैसे कि बचपना किस तरह का, कि जैसे शादी हो गई तो जैसे हस्बैंड है या वाइफ है, जो मेरा लाइफ पार्टनर है वो मेरी प्रॉपर्टी है, मेरी पर्सनल प्रॉपर्टी है, मैं जो कहूँगी वैसे ही होगा। मतलब जैसे क्या सोच होती है, जैसे एक वाइफ है ये सोच रही है कहाँ जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, कब आओगे, कितनी देर तक आओगे, या जैसे घर पे ही है कोई गेस्ट मिलने आ गया, या क्यों मिलने आया, या किससे बात कर रहे थे फ़ोन पे, मोबाइल चेक करना। मतलब हर चीज़ में, हर चीज़ में मतलब कि भाई मेरे से पूछ के करें, और ये कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं। तो उससे क्या होता है, ये ये जो मैं बात कर रही हूँ ना इमेच्योरिटी वाली, इससे क्या होता है, इससे जैसे हस्बैंड है वो सोचेगा मैं कहाँ फंस गया, मैं तो बंधन में बन गया ना, इससे अच्छा तो मैं शादी नहीं करता। देखिए बहुत सीधी सी बात है कि अगर आप समझते हैं अपना हक, पर्सनल प्रॉपर्टी समझते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप समझिए, पर प्यार से प्यार दीजिए। मतलब ये समझ बजाय हर बात में सीआईडी की तरह नज़रें रखने के, ये देखिए कि भाई आप मतलब जो मेरा लाइफ पार्टनर है उसकी क्या लाइकिंग है, क्या डिसलाइकिंग है, क्या करना उसको पसंद है, क्या करना उसको नापसंद है, इन चीज़ों पे ध्यान दीजिए ना, ज़िंदगी को बेहतर बनाइए। ये क्या इस तरह की बातें लेके बैठ गए, इमेच्योर बातें हैं ये, बचकानी बातें हैं ये। इनसे बाहर निकल के ना मतलब आप अपना जीवन अच्छा बनाइए, बेहतर बनाइए, खुशहाल बनाइए। और ये तभी पॉसिबल होगा जब आप प्यार देंगे एक दूसरे को।
देखिए, जैसे सिलाई मशीन होती है ना, अगर उसमें धागा नहीं डालेंगे, नहीं डाला हमने, तो मशीन चलेगी तो सही पर सिलेगी नहीं, मतलब कोई कपड़े को जोड़ेगी नहीं। ज़िंदगी में भी अगर हमारे रिश्ते में प्यार ही नहीं है तो ज़िंदगी चलेगी तो ज़रूर, पर क्योंकि प्यार नहीं होगा तो रिश्ता जुड़ के नहीं रहेगा। समझ रहे हैं आप इस बात को? तो जोड़े रखना है हमें, और जोड़े रखने के लिए प्यार ज़रूरी है, ना कि इस तरह की हरकतें, कहाँ, क्यों, कब, किस लिए, ये चीज़। अब दूसरी बात, दोनों सीन क्रिएट करने का या ड्रामा बनाने का एक भी मौका नहीं छोड़ते। ये जब मैं बात कर रही हूँ दोनों, दोनों में से कोई भी हो सकता है, या हस्बैंड हो सकते हैं या वाइफ हो सकती है। अब जैसे कि मान लीजिए वाइफ है, अपने फ्रेंड सर्कल में बैठी है, है ना, और अपने हस्बैंड की बुराइयां की जा रही हैं। अरे अपनी जिम्मेदारी नहीं समझते, सारा काम मैं ही करती हूँ, सुबह इतने बजे उठते हैं, रात को ऐसे करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, मतलब खूब बुराइयाँ अपने हस्बैंड की। अच्छा, ये भी नहीं है कि चलो बुराई कर रही है चुप हो गई। अच्छा, अगर हस्बैंड वाइफ सामने आमने बैठे होंगे ना, बहस भी शुरू हो जाएगी। मतलब अगर हस्बैंड एक बात करेगा तो वाइफ दो बातें करेगी। क्या है ये? इस तरह की बातें, ये बचकानी हरकतें हैं, बचपना है ये, ऐसे दूसरों के सामने। या मान लीजिए हस्बैंड ही हैं, अपनी रिश्तेदारी में बैठे हैं, है ना, और अरे इसको तो खाना बनाना तक नहीं आता, मैं तो बहुत दुखी हो गया। उनको बता के क्या फ़ायदा? ये जो मैं बात कर रही हूँ ना, ये immaturity है। उनको बता के क्या फ़ायदा, उन्होंने खाना बनाना है क्या? रिश्तेदारों को, दोस्तों को बता के क्या फ़ायदा? आपस में बात करो ना। ठीक किसको होना है? अगर वाइफ को हस्बैंड से प्रॉब्लम है तो हस्बैंड को ठीक होना है, है कि नहीं? अगर हस्बैंड को वाइफ से प्रॉब्लम है तो उसे ठीक होना है, तो रिश्तेदारों को अपने फ्रेंड सर्कल में बता के क्या फ़ायदा? हंसते हैं लोग, मजाक उड़ाते हैं लोग, मज़े लेते हैं आपके सामने, बेशक ऐसे भोला सा मुँह बना लेंगे, ओहो अच्छा अच्छा, पर अंदर ही अंदर उनको बड़े मज़े आ रहे होंगे, क्योंकि उनको एक टॉपिक मिल गया ना बात करने का, अरे इनकी तो ऐसे लड़ाई होती है, अरे क्या बताऊँ। अच्छा, फिर जितनी आपकी बातें हैं ना उससे टेन टाइम्स और बढ़ जाएंगी। इसलिए मैच्योरिटी दिखाइए, समझदारी दिखाइए, आपस में सुलह कीजिए, आपस में बात कीजिए, इधर उधर बात करके कोई फायदा नहीं है। ये है immaturity. अब तीसरी बात, कहते तो ये हैं कि कुछ रिश्ते हैं इसलिए चुप हैं, कुछ चुप है इसलिए रिश्ते हैं, पर यहाँ पे उल्टा ही सीन देखने को मिलता है। मतलब उल्टा ही हो रहा है, बोल रहे हैं, बहुत बोल रहे हैं, एक दूसरे के लिए बोल रहे हैं, मतलब खुद तो मैं ठीक हूँ, मुझ में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे हस्बैंड क्या सोच रहा है, मेरे में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, प्रॉब्लम है तो वाइफ में है, बदलना है तो इसको बदलना है, मेरे अंदर कोई कमी नहीं है। अपने गिरेबान में झांक के तो देखिए, ये जो बात कर रही हूँ इमेच्योरिटी की, बचपने की, क्या खुद में कोई कमी नहीं होती? कभी झांकने की कोशिश की है? मतलब क्या होता है कि उस बात को दबाने की कोशिश करते हैं। जैसे हस्बैंड ने अपने फ्रेंड सर्कल में अपनी वाइफ का मजाक उड़ा दिया, वाइफ को बुरा लग गया, वाइफ ने कहा अरे तुम तो पर्सनली ले लेती हो, मेरा तो ये मतलब था ही नहीं, अब तुम इस तरह सोचोगी, तुम इस तरह से सोचोगी तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, ये तो तुम्हारी सोच है। मतलब हस्बैंड इस तरह की बात कर रहा है, खुद ठीक है ना वो, मतलब अपनी गलती तो उसको दिखाई देती नहीं है कि हाँ मुझे ऐसे नहीं बोलना चाहिए था, पर नहीं जी मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, तुमको बदलना है, तुमको सुधरना है। अरे अपने गिरेबान में भी झांक के देखिए, मेरे अंदर भी क्या प्लस पॉइंट है, मेरे अंदर क्या माइनस पॉइंट है, मुझे उसको ठीक करना है। देखिए रोटी होती है ना, जब हम दोनों तरफ से सेक के खाएंगे, मतलब दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिकी होगी जब भी खा पाएंगे ना। एक तरफ से सेक ली, एक तरफ से कच्ची रह गई, क्या फ़ायदा हुआ? रिश्ते में भी दोनों को ही एफर्ट्स करने पड़ेंगे। मतलब अगर ये सोच लो कि सिर्फ वाइफ की कमी है, नहीं, हस्बैंड की कमी है, नहीं, दोनों को इक्वली एफर्ट्स, तभी बात बनेगी, समझे? अब चौथी बात, हर रिश्ते में, हर रिश्ते में होती हैं जिम्मेदारियां, जो इनको निभा गया वही भाग गया, पर यहाँ तो जिम्मेदारी से दूर भागा जा रहा है। इमेच्योरिटी किस बात की है? जिम्मेदारियों से दूर भागा जा रहा है। अब जैसे हस्बैंड हैं, मतलब बैलेंस बना के नहीं चल पा रहे, किसमें? काम में और घर में। मतलब घर टाइम पे आना नहीं है, जो शादी से पहले की आदत थी, घूमना फिरना हुआ, मतलब ऑफिस ख़त्म हुआ उसके बाद घूम फिर के अपना 10 बजे 11 बजे घर आ रहे हैं, मतलब इसकी चिंता ही नहीं है, घर पे कोई वेट कर रहा है। ऐसे वाइफ है। तो जैसे शादी से पहले वो काम करती थी, ऑफिस जाती थी, पीछे मदर घर संभालती थी, उसकी भाभी घर संभालती थी, अब उसको लगता है अब भी वैसे ही होगा, मतलब अब हस्बैंड घर संभालेगा, उसको कोई लेना देना नहीं है घर के कामों से। 10 तरह की नई गृहस्थी शुरू की है, है ना, 10 तरह के काम होते हैं, 10 तरह की प्रॉब्लम्स भी होती हैं। कभी सिलेंडर ख़त्म हो रहा है, कभी बिजली का बिल भरना है, कभी ये प्रॉब्लम, कभी वो, कभी गेस्ट आ रहे हैं, 10 तरह की चीज़ें होती हैं, पर उसका ध्यान ही नहीं है। उसको तो ये है कि बस सुबह मैंने 9 बजे घर से निकल जाना है और शाम को 8 बजे मैंने घर आना है, उसके बाद कुछ नहीं, मेरा कोई लेना देना नहीं है। ऐसे थोड़ी ना चलता है गृहस्थी, ऐसे थोड़ी ना चलती है। या जैसे हस्बैंड हैं तो वाइफ घर पे रहती है मान लीजिए, और जैसे हस्बैंड से वो डिस्कस करना चाह रही है कुछ कि भाई मेरे को अपनी पर्सनल प्रॉब्लम है उसके बारे में, मतलब सुनना ही नहीं चाह रहे ना, टाइम ही नहीं है, सुन मतलब चाह ही नहीं रहे सुनना। या फिर जैसे वाइफ है, फ्यूचर प्लानिंग, भाई क्या सोचा है, हम क्या करेंगे 4 साल बाद, अपना घर लेना है, अपनी गाड़ी लेनी है, क्या करना है क्या नहीं करना, मतलब ही नहीं है ना। तो ये है बचपना।
Immaturity है ये। आप आप जिम्मेदारियों से दूर मत भागिए, आप बात कीजिए खुल के। हाँ, अपना टाइम को, मतलब घर को और काम में बैलेंस बना के चलिए, देखिए कितना फ़र्क पड़ेगा। ये जो बातें हैं ये छोटी छोटी सी बातें हैं जिस पे हम ध्यान नहीं देते और फिर ऐसे इशू बन जाते हैं ना इन छोटी छोटी बातों के, जो कि दूरियां ले आते हैं, बहुत दूरियां। इसलिए इनको जितनी जल्दी समझकर इनको जितनी जल्दी ठीक कर दे बेहतर। अब पांचवी बात, मेरी मर्जी, मैं चाहे ये करूं, मैं चाहे वो करूं, मेरी मर्जी। ये सोच, ये पूरी की पूरी Immaturity है, ना समझी है, नादानी है, मतलब अपनी चलानी है, मेरी मर्जी है, मेरा मन कर रहा है। देखिए शादी के बाद क्या होता है, जो मी होता है ना, मी, मैं, वो वी में बदल जाता है। हम कहते भी हैं ना कि शादी के बाद जो बात हम में है, मतलब हम बन गए अब हस्बैंड वाइफ, जो बात हम हो गए वो ना तुम में है ना मुझ में है। मतलब अब हम बन गए हैं, अब कोई भी डिसीजन लेंगे, कोई भी बात करेंगे, मिल के रहेंगे, मिल के बात करेंगे, और ये ज़रूरी भी होता है। पर यहाँ पे कब दूरियाँ आ रही हैं, कब प्रॉब्लम आ रही है, Immaturity क्या है, नहीं जी समझना ही नहीं है। मैं मैं चाहती हूँ या मैं चाहता हूँ ऐसे करो, ऐसे ही करेंगे, यही करना है, उससे मिलके रहिए, मिलके काम कीजिए, मिलके डिसीजन लीजिए, जिंदगी ना बेहतर हो जाए। पर एफर्ट्स करने पड़ते हैं उसके लिए, मिलजुल के रहना पड़ता है उसके लिए। ऐसे नहीं है कि हाँ चलो भाई आज से हाँ बोल दिया, हाँ ठीक है, पर शाम को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा। टाइम भी लगता है, टाइम भी दीजिए। ये ये बचपने से बाहर निकल आइए। अब आप बड़े हो गए हैं, समझदार हो गए हैं, तो समझदारी भी तो दिखाइए। अब छठी बात, अच्छा एक बात बताइए मुझे कि दिमाग और पैराशूट कब काम करते हैं? जब खुले हो। जब खुले होंगे तभी काम करेंगे ना। दिमाग जब खुला होगा तभी काम करेगा, बंद होगा क्या काम करेगा? ऐसे ही पैराशूट है भाई, एक आदमी ने एरोप्लेन से जंप लगाई पैराशूट पहन के, वो खुला ही नहीं, क्या होगा? अंत निश्चित है ना उसका। तो खोल के रखना चाहिए दिमाग, दिमाग को खोल के रखना चाहिए। आप ये देखिए, यहाँ पे तो हम इस सिचुएशन में, मैरिड लाइफ में दिमाग बंद रखते हैं, मतलब अपनी समझदारी से कुछ काम ही नहीं लेते। किसी ने बोल दिया, कान के इतने कच्चे होते हैं ना, ये Immaturity है। किसी ने कुछ बोल दिया तुरंत विश्वास कर लिया। अच्छा, जैसे कि एक आदमी को उसके पड़ोसी ने बोला, मैंने देखा था तुम जब ऑफिस जाते हो ना तो तुम्हारी वाइफ के पास कोई आता है। हस्बैंड को तो शक बैठ गया, कौन आता है, क्यों आता है, किस लिए आता है, मतलब विश्वास नहीं है ना, अपने विश्वास पर शक है और शक पर पूरा विश्वास है।
ऐसे ही जैसे वाइफ है, वाइफ को उसकी फ्रेंड बता रही है तुम्हारे हस्बैंड को देखा था, वो तो पिक्चर हॉल से निकल रहे थे किसी के साथ, मैंने उनको स्मोक करते हुए देखा था, एक बार पार्टी में गई थी उनको ड्रिंक करते देखा था। मतलब इस तरह की बात, एकदम से विश्वास कर लिया। देखिए जिस रास्ते से शक की एंट्री होती है ना, प्यार उसी रास्ते से निकल जाता है, आता नहीं है फिर दोबारा। देखिए असूलन क्या होना चाहिए, जिसे अपना समझो ना उसको परखना नहीं चाहिए कभी, क्योंकि अगर गुनाहगार वो निकला तो भी दिल हमारा ही टूटेगा। विश्वास रखिए, विश्वास कहाँ चला गया आपका? क्यों सब आंख नाक कान बंद करके किसी थर्ड पर्सन पे विश्वास कर रहे हैं, उसने ऐसे कहा, या खुद एज्यूम किए जा रहे हैं। खुलकर बात कीजिए, मतलब बात की तह तक जाइए, पता तो कीजिए और विश्वास रखिए। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ये जो immaturity दिखाते हैं ना, तुरंत किसी की बातों में आ गए, तुरंत हाँ हाँ ऐसे ही हुआ होगा, और कई बार तो इस चक्कर में मतलब बिना तहकीकात किए, बिना छानबीन किए छोड़ भी देते हैं हस्बैंड को या वाइफ को छोड़ दिया, हाँ मैंने तो रहना ही नहीं इसके साथ। बिल्कुल गलत बात है। देखिए जो रिश्ते होते हैं ना, मान के चलिए जैसे तितली होती है ना, तितली को अगर हम ज़ोर से पकड़ेंगे ना, ज़ोर से मर जाएगी, अगर हम छोड़ देंगे ना उड़ जाएगी, और अगर हम बिल्कुल हल्के हाथ से पकड़ेंगे ना तो अपना रंग छोड़ जाएगी यहाँ पे। तो जितनी समझदारी से, जितनी मैच्योरिटी से हम इन रिश्तों को निभाएंगे ना, रिश्ते उतने ही लंबे समय तक चलेंगे, रिश्ते उतने ही मजबूत भी बनेंगे। तो निकल जाइए इस immaturity से, इस बचपने से, इस नासमझी से बाहर निकल जाइए। अपनी जो मैरिड लाइफ है इसको बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत बनाइए। वैसे आप बताएं आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें जो बेल का बटन है ना ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक। बाय।